तो हमारे प्राकृतिक चिकित्सा के अंतर्गत हमारे सारे मित्रगण मिट्टी स्नान कर रहे हैं, कर चुके हैं। पहले तेल का मालिश हुआ, एकदम चकाचक, पूरा शरीर को तेल पिलाया गया और उसके बाद मिट्टी का स्नान करके धूप स्नान लिया जा रहा है। ये क्यों कर रहे हैं, क्या फ़ायदा इससे करने से? देखिए, हालांकि ईश्वर ने हमें इंसान बनाया, दिमाग भी इंसान का दिया, लेकिन अकल भैंस का भी नहीं है। भैंस को आप देखोगे, ये कादो कीचड़ में जाके बढ़िया से लोट-पोट होता है, चारों तरफ कादो करके फिर धूप में घूमता है। क्या होता है ये करने से? देखिए, मनुष्य शरीर में भी और पशु के शरीर में भी बहुत प्रकार के परजीवी कीड़े, उड़िया में बोलते हैं टिंको टाइप, जो खून चूसते हैं, शरीर में मरमेड मैटर को बनाते हैं। तो जब हम लोग मिट्टी लगा देते हैं, मिट्टी के माध्यम से वो सारे मिट्टी सूखने लगता है तो चिपुड़ जाता है, प्रेस होता है, मिट्टी शरीर को दबाता है, ऐसा करके निचोड़ता है धूप स्नान के बाद। तो जो हेयर होल्स है उनके ऊपर प्रेशर पड़ने के कारण हेयर होल्स का जो भी कॉन्स्टिपेशन होता है, वहाँ से पसीना निकल नहीं पाता है, वो सारे खुलते हैं। सेकंड, एक तो जैसे भैंस के शरीर पे टिंक वगैरह जो कीड़े रहते हैं वो जैसे मर जाते हैं, चिप के, दब के, प्रेस हो जाता है मिट्टी सूखने से, तो भैंस निरोग होता है। ठीक इंसान शरीर में भी बहुत से बैक्टीरिया, परजीवी, ऐसे जीव जो हमें खाली आंख में नहीं दिखाई देता, और आप ये जानते होंगे कि चेहरा में सबसे ज़्यादा होते हैं ऐसे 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 परजीवी, ऐसे कीड़े। तो मिट्टी लगाने से सारे ऐसे प्रेस हो जाते हैं, दब जाते हैं, मर जाते हैं, और जब नहा लेंगे तो धो के गिर के चले जाते हैं। ऐसे ही सर में अगर डेंड्रफ हो रहा हो, मिट्टी आप लगाते हो, गोबर लगाते हो, गोमूत्र लगाते हो, तो जो भी स्टॉक है वो निकल जाएगा। मिट्टी का एक गुण है, जब मिट्टी में कोई चीज़ सड़ा, कोई डेड बॉडी को छोड़ देंगे तो सड़ जाता है, बीज लगा देंगे तो पेड़ हो जाता है। यानी एक तो the power of destruction और दूसरा है the power of new generation. ये दोनों माटी में वो शक्ति ताकत है। तो जब हम मिट्टी लगाते हैं, हमारे शरीर पे जो डेड सेल्स हैं, मृत जीव कोशिका, उनका डिस्ट्रॉय करना, निकालना और नया सेल को पोषण देना, उज्जीवित करना, उत्पादन करना, तो हमारे शरीर पे नेचुरल आकाश तत्व का मात्रा बढ़ जाता है।
और इस प्रकार मिट्टी स्नान करने से शरीर शुद्धिकरण तो होता है, साथ में पोषण भी होता है। यानी मॉर्मेट मैटर्स, कचड़ा, गंदगी निकल तो जाता है, साथ में मिट्टी में रहने वाले बहुत सारे अच्छे तत्व, मिट्टी में बहुत प्रकार मिनरल है, सॉल्ट है, बहुत कुछ है, वो शरीर ऑब्जर्व करके अपने अंदर पोषित करता है और शरीर में जो भी कमी है उसको बैलेंस करके हमें निरोग स्वास्थ्यवान बनाता है। इसलिए हफ्ता में एक बार, महीना में एक बार ऐसा करके जब जैसे सुविधा बन जाए मिट्टी स्नान जरूर करिए। धन्यवाद, नमस्कार।